उत्तर प्रदिश सरकार जिस तरीके से लगतार बुल्डोजर चला के कारवाही कर रहे हैं उसके खिलाप आज सुप्रिम कोट में सुनवाई हुए है सुप्रिम कोट ने अपनी ओर से टिपड़ी की है कि ऐसा भी लगता है कि ये कारवाही एक तरफा हो रही है जबार साथ बातचीत के लिए इस वक्त मौझूद हैं कॉंग्रेस के पूरू प्रदेश सद्यक्ष अजयकुमार ललूजी सरकार बात के तो सुप्रिम कोट ने ये टिपड़ी भी कर दिया कि हो सकता ये कारवाही एक तरफा भी हो क्योंकि ऐसा प्रतीत होता है सblowing गलत हो सकता है नोटिस जारी करने की बादी सुप्रिम कोट ने कही है मुझे लगता है कि आज जो उत्तर प्रदेश में सरकार है कारे पालीका भी हो ही है नियाय पालीका भी हुई है और सभी चीजों को अपने अंदर समाहित करके चल लए है देश सम्मिधान से चलता है, सम्मिधान से सरो पर ही कोई नहीं हो सकता, अगर विधान सभा का गठन हुआ है, और सरकार बनी है तो वो सम्मिधानी के प्रक्रिया है, और मैं समझता हूँ कि सम्मिधान का अगर सदन और सदन के मुखिया पालन न करे, तो यह देश के लिए मैं लगता है कि किसी घर को तोड़ना तो बस चंद सकेंड का काम होता है और मैं समझता हूँ कि अगर सरकार नयाय पालिका के हाथों में जिम्मेदारी देती नयाय पालिका ताय करती किसी विव्यक्ति को सजा देने का प्रावदान उसी को है तो नयाय पालिका अपना काम करती है जो लोग दोसी हैं सरकार कारवाई करें लेकिन ये कारवाई जो अभी चल रही है ये गलत है क्योंकि पुलिस को किसी को पकड़ने का अधिकार है उसके खिलाब मुगद मालिकने का अधिकार है लेकिन जजमेंट देने का अधिकार तो नयाय पालिका कोताय करना है सजा का प्र से आदर्सों से भटक चुकी है कि सम्मिधान को नहीं मानती होगी सरकार इसलिए इस तरह की करवाई करें लेकिन उत्तर प्रदेश सरकार के वकिल हरी शालवे ने कहा कि जितने भी माकान गिराए गए यहां तक कि जो प्रयाग राज में अभी हाल में माकान गिराए गया उसको कि वह यह साबित करता है कि सरकार और सम्मिधानी काम कर रही है अगर वो मकान था तो हाउस्टेक्स वहां पर बिजली का बिल वहां पर पानी का बिल सरकारी सुब्दा कैसे प्रवाइड करा दी गई यह तो जो जबाब है वो तो सरकार को देना पड़ेगा और मुक्तमंत्री क्या सम्मिधान से बड़े हैं नैपालिका से बड़े हैं यह माना जाएगा कि आज आप सत्ता में सरकार में सत्ता के घमंड में चूर हैं, लेकिन कल आप अभी पूर्य मुख्यमंत्री होंगे, और पूर्य मुख्यमंत्री होंगे, तो उस समय आप सम्मिदान की दुआई देंगे, और मैं समझता हूँ कि किसी भी व्यक्ति को या सोच के चलना चाहिए, कि हम निर्माण करने आएं, अच्छा करने आएं, उत्तर प्रदेश को न्याय परत ब्यवस्था बनाने के लिए हैं, न कि विद्वनसात्मक राजनित करने आएं, और सबसे बड़ा बिशह है उत्तर प्रदेश में, जो बेरोजगारी एक सबसे बड़ा सवाल है, महंगाई सबसे बड़ा सवाल है, कानून ब्यवस्था सबस यही नौजवान उल्टेगा और आने वाले दिन में आपको सबक सिखाएगा। लेडी की कारवाई सही है, तो 2015 में हाई कोर्ट ने उस मामले को कैसे स्टे दे दिया था। और आप यह समझेगा, CRPC में दो तरह की विवस्ता होती है। यह केफा यार होता है, यह कंप्लेंट केस होता है। तो कंप्लेंट केस में कोई भी चीज ताय करने का अधिकार कोर्ट को होता है। और वो बाद में तै करती है कि इसमें हमें आगे क्या करना है। लेकिन अभी जो कारवाई पूरी तरह प्रतिबन देती। इडी ने पुना शुरू कर दिया, किसके दबाव में शुरू किया। जो दो अक्टूबर से कांग्रेस पार्टी ने आदे राहूल गांधी जी ने गोशड़ा किया है। भारत जोड़ोव अभियान इससे यह सरकार तरही है। कि अगर राहूल गांधी प्रियंका गांधी देश का कांग्रेस का कारेकरता पूरे देश में निकलेगा। कि सरकार की नक्यामियों को जंता के बीच में लाएगा। बेरोजगारी के सवाल पर महंगाई के सवाल पर नपरत जो देश में तेजी से पन पाय जा रही है। पाल पर, चीन जिस तरह भारत की सीमा में लगतार घुस्ता जा रहा है, भारत की तमाम जमीनों को उसने कब्जा कर लिया है, सेना का मनोवल जिस तरह इस सरकार में गिराए जा रहा है, कास्मीर में जो हालात और परिष्टिती है, धीरे जीरे जो देश बदल ला है, और उसके खिलाब लोगों में गुस्सा है उन सारे चीजों के तत्य को मोड़ने के लिए इस तरह का यह एक प्रगडंडा और जान बूझकर उल्याने का प्रयास जान बूझकर दबाव बनाने का प्रयास यह भारती जनता फार्टी कर रही है नरिद मोदी जी कर रहे हैं मैं समझता हू वो मनसुबों पर काम्याब नहीं होंगे राहुल गादि है न डरे है न डरेंगे न जुके है न जुकेंगे लड़े हैं लड़ेंगे एक आखरी सवाल दस मार्च 2022 को विधान सभा चुनाओ के नतीज़े आते हैं नतीज़े आपके नरूप नहीं आते हैं आपका इस्तीफा ले लिया जाता है तीन महिने के ऊपर समय हो चुका है अभी तक कॉंग्रस का प्रदेश सद्यक्ष उत्तर प्रदेश में नहीं मिला ह और साथ यही कारल है कि साथ रामपूर और राजामगर दोग सभग चुनाओ भी निड़ रहे हैं नहीं देखे यह मैं समझता हूं कि उसके भी जो प्रकिरिया है वो हमारे जो राष्टी नतितों है लगतार उस पर ध्यान दे रही है और जल्द ही राष्टी नतितों अध् महासचीर जी का बीमार हो जाना और फिर इस तरह की परिष्टिती सामने आना मैं समझता हूं ये भी एक कारण हो सकता है लेकिन जल्द ही अध्याच उत्तर प्रदेश में आएंगे और हम सब उनके साथ मिलकर प्राटी को संग्ठन को मजबूत करेंगे कितनी जल्द है जल्दी आ जाएंगे शुक्रियां से बाचित करने लिए कॉंग्रेस के पूर प्रदेश सद्यक्षाचर गुमार लल्लू है जिनका कहना है कि जिस तरीके से तमाम सारी कारवाई हो रही है विलकुल नयाय सम्मत नहीं है चाहे वो उत्तर प्रदेश में बु आपके